हेलो एवरीवन, यह एक एक्सपोनेंट का बहुत ही ट्रिकी सम है। यहाँ देखिए दिया हुआ है 81 to the power y by 27 to the power x equal to 9, और हमें वैल्यू जो फाइंड करना है वो है 4 to the power eight y minus six x का। इस टाइप के सम में सबसे पहले जो नंबर जो दिया हुआ है उसको हम फैक्टराइज करेंगे। यहाँ देखिए जब 81 को हम फैक्टराइज करेंगे तब होगा थ्री ट्वेंटी सेवन जा एटी वन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, यानी 81 के बदले हम लिख सकते हैं three to the power one two three four. अब देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे 81 के बदले three to the power four to the power y by twenty seven, twenty seven के बदले हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, यानी three to the power three और थ्री क्यूब, तो ये हो जाएगा three cube to the power x equal to, और नाइन के बदले हो जाएगा थ्री स्क्वायर। और एक्सपोनेंट का एक फार्मूला है a to the power m to the power n equal to होता है a to the power m into n. इसी फार्मूले का यूज यहाँ पर करेंगे हम, तब ये हो जाएगा three to the power four into y four y by three to the power three into x three x equal to three square. Again a to the power m by a to the power n equal to होता है a to the power m minus n, और इसी फार्मूले का यूज यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में करेंगे। जब इसका यूज करेंगे तब हो जाएगा three to the power four y minus three x equal to three square. यहाँ देखें दोनों का बेस सेम है, एक्सपोनेंट में अगर बेस सेम होता है तो पावर हमेशा इक्वल होता है, और हम लिख सकते हैं four y minus three x equal to two. यहाँ देखिए four to the power eight y minus six x का वैल्यू फाइंड करना है, इसलिए सबसे पहले हम eight y minus six x का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। यहाँ four y minus three x equal to two आया है और मुझे eight y minus six x, अगर इसमें हम टू से मल्टीप्लाई कर दें, two into four y minus three x equal to two into two, कारण लेफ्ट हैंड साइड में टू से मल्टीप्लाई किए तो राइट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा। और अब इसे देखें फोर टू जा एट वाई माइनस थ्री टू जा six x equal to two two जा फोर। Now मुझे वैल्यू फाइंड करना है four to the power eight y minus six x का। यहाँ देखें eight y minus six x का वैल्यू फोर आया है, इसलिए यहाँ पर eight y minus six x के बदले हम फोर लिखेंगे और ये four to the power four हो गया। Four to the power four equal to four into four into four into four, four four जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्सटीन जा टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स और इसका आंसर टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स आएगा। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.